पूर्व वित्यमंत्री अरुण जेटली का निधन हो गया है अरुण जेटली लंबे समय से बीमार चल रहे थे दोपहर बारा बचकर साथ मिनिट पर होने अंतिम सांस ली आपको बता दे कि एमस में उनका इलाज चल रहा था 9 अगस को एमस में भरती किया गया था कल अंतिम दर्शन के लिए बीजोपी कार्याले में उनका पार्थिव शरीर रखा जाएगा सुबह 10 बजे से कार्याले में रखा जाएगा पार्थिव शरीर और कल दोपहर 2 बजे निगम बोध घाट पर होगा अंतिम संसकार झालका जाएगा चाना निग्व शरीर बिल्शन को च गठाएगा धिर खृट में खना जाएगा पर जाएगा जाएगा ड़का पार्शन को पशा जाएगा पॉश्य जाएगाान के लिए निगे कार्वार इंदी है कि अधा सामय के निदर हुए है कि मैं डबनाई जी की सर्कार की तरफ से मांगेस पार्टी तरफ से अपनी समय बना बेचा रता हूं अधान जेशनी जहां एक अच्छे प्रसाशकते और केंजरी मंती के रूप में उन्हों ने चाये भीत बनती रहे हूं दूसरे भाव को बनती रहे हूं उन्हें बहुत ही संजीदा से अपने कर्टवों को निमया और मैं समझता हूं कि बहुत से फैस्ट्रे रास्टनेमार में इसके समय बहुत अक्छे हुए थे और फिश्टा रजी तरभीयत कुछनों से ख्राब तीयो है और कुंभाना जी जातुटा जए और स्पूर्स तेए। स्पूर्स में टि데 कैट में भी क॥ा काफी गर्भडान भाड़ा। वो द्ली वोट केmen भी रहे रहयं पढ़ोंपः डिए। मेरे बड़े भाई थे और नयतिक मूर्यों की राजिवी थी उनके साथ हमने रहकर सीखी थी वो असाध हंड गर्षित के धनी थे वो महामालब थे वो सुपर हुमन थे यह बन रहकी जिनता पाई जिक रुफसान नहीं है यह देश की छती है दुनिया की छती है जिसने जब से हौश संभला अपने जीवन को समठ्पित किया था भारत माता की चरणों की सेवा के लिए पाल्टी के या सरकार के बाद सरकार के पक्स को रखना होता था तो गेख लीजी से बहतर कुल प्रवक्त का मिलता नहीं था जिस्टियों का दिसलेशन करना उसकी गहराई में जाना और उसकी एक एक चीच इस पस्ट कर देना यह उनकी अदुपत मेधा का कमाल जुआ करता था मैं अस्पताल भी गया था बरिजनों से मिलके आया था क्योंकि उनके इस पास के लिए और चित नहीं था जाया जाता लेजिए फिर भी हम किसी चमटकार की उन्यद कर रहे थे प्रव्यक्ति गिग लेने जोने जोने चरणों में प्रणाम करी अरुम जी का समाचार सुनकर ऐसे लगा जैसे मेरे घर में ही अपनी कोई परिवारत में छती भी मैं दिल्ली गया था 2008 में जब मैं संसद में पहली बार पहुंचा तो मैंने उनकी उंगलियों के पोर पकड़कर पार्लेमेंट की प्रोसीजर और प्रोसीडिंग सिखने तो प्रोसीज की तो मुझे कभी नहीं लगा कि मुझे संसद में मेरा बड़ा भाई नहीं है जो मुझे सिखाने वाला कोई है लेकिन उन्होंने एक एक चीज सिखाई और यही कारण था कि भारती संसद में मैं बजट तक पर बोला तो अरुन जी ने मुझे बहुत सिखाई वो अपने आने वाली पिड़ी को वैचारी क्रुप से मजबूत करना और विशय पर बोलने के लिए प्रेड़ना देते हैं और जितने लोग आज हमारे दुती स्रेणी के हैं सेकेंड जनरेसन जिसको बोलते हैं वो सब कहीं न कहीं अरुनजी से सीखने में और सीख कर आये हुए सब को गढ़ने की कोशिस की वह व्यचारी क्रुप से प्रतिबद्ध थे कि युवा थे और आपात का लगा तो जेल के सीख्चों में गए लेकिन माफिन नहीं माई इतने कर्मट थे और इसलिए नकेवल व कि प्रक्ता थे वो वक्ता भी थे और प्रवक्ता थे के मीडिया फ्रेंडली थे उसे सीखने आते थे मीडिया फुर्श कोِ mast सिखाने में विश्वास लगते थे वो सबके दोस्त थे लेकिन उनकी आखों के सामने भारत माता का चित्र रहता था उसके बाद विचार धारा रहती थी संसद उनको सुनने के लिए लालाईत रहता था दोनों सद्रों में जब यह बात पता लगती थी कि आज अरुंजी बोल से प्तातना करता हूं कि यह इस्वर्थ उन्हें अपने चड़ों में सद्गधी पुदाने अरुन जीत लिए का आफसान हम भारती जनता पार्टी की कारिकरतां के लिए बहुत दुख़त है उनके जैसा वेक्टित की पूर्थी हो पाना भारती राजनीत में और भारती जनता पार्टी में मुझे निपट भाविश में दिखाई नहीं देता तो ग्यान के बंडार थे और कारकरताओं को हमेशा उनका संदक्षण और मारुदर्शन प्राप्त होता रहता था मैं जब राजसभा में पहुंचा हो समय वह राजसभा के नेता थे और नेता होने के नापे वह हमेशा हम नए लोगों को प्रोशाइद करते रहते थे और जब कर्भी आशक्ता होती थी किसी विशेपन दिमारुदर्शन की वह सदेव हमें सुलब रहते थे